बारिश के मौसम में करौंदे बहुत ही अच्छे मिलते हैं। इधर बारिश के मौसम में हम ज़्यादा स्नैक्स भी बनाते हैं तो इसके लिए चटनी बहुत ही अच्छी बनके तैयार होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप करौंदा और करौंदा को मैंने इस तरीके से बारीक कट कर लिया और इसका जो बीच वाला पार्ट होता है ना वो निकाल लिया ताकि चटनी जो ज़्यादा खट्टी ना बने। दो मिर्ची को कट करके लिया है और बारीक कटा हुआ धनिया और लहसुन, आधा चम्मच जीरा लिया है, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच सौंफ लिए हैं और एक चम्मच चीनी ली है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बनाते हैं चटनी। तो अब सबसे पहले लेंगे एक मिक्सर ग्राइंडर और इसमें डालेंगे ये कटे हुए करौंदे और अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ धनिया। थोड़ा धनिया ज़्यादा ही ऐड करना है ताकि चटनी और भी अच्छी बने। और बारीक कटी हुई मिर्ची ऐड करेंगे। मिर्ची आप अपनी स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। और आधा चम्मच हम इसमें जीरा ऐड करेंगे और तीन से चार लहसुन ऐड करेंगे। अगर लहसुन नहीं खाते तो लहसुन को स्किप कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक ऐड करेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच सौंफ का बैलेंस इनहेंस करने के लिए एक चम्मच हम इसमें चीनी ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से पीस के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी चटनी जो बनके तैयार हो गई है, खाने के लिए एक बर्तन में सर्व कर लेंगे। ये चटनी आप दो मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं और इस चटनी से नाश्ता का स्वाद है जो दोगुना बढ़ जाता है। प्लीज़ अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्यारा सा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए।